ये रोते बिलखते परिजन गंडक नदी की धार के शिकार हैं। दुख के आंसू अभी सूखे भी नहीं थे कि Lalganj Jafrabad में गंडक नदी बुधवार की सुबह उसी परिवार के दो और लोगों को निगल गई। हालांकि काफ़ी मशक्कत के बाद, घंटों तलाशी के बाद डूबे हुए लड़कों को निकाला गया। वैशाली जिले के Lalganj Jafrabad गांव में बुधवार की सुबह एक बड़ा हादसा हो गया। शवदाह के लिए जा रहे कुछ लोग जब रास्ते से ऊपर बह रहे नदी को पार करने में लगे थे, उस वक्त दो युवक तेज बहाव की चपेट में आ गए और धारा के साथ बह गए। लोगों ने देखा तो आनन फानन में स्थानीय लोग पानी में कूद पड़े ताकि उनकी जान बचाई जा सके। डूब रहे युवकों को बचाने के लिए लोगों का मजमा लग गया और काफ़ी सारे लोग इकट्ठा हो गए। उन्हें ढूंढने पानी में उतरे स्थानीय निवासी समरजीत कुमार से जानिए कि मौके पर आखिर क्या कुछ हुआ।
एक आदमी का एक्सीडेंट हो गया है टाटा में, तो टाटा से वो लाश आया था यहाँ पे, और यहाँ लाश जलाने के क्रम में नाव से लाश जा रहा था और उनका जो मतलब रिलेशन वाला जो भी लोग था इधर से तैर के जा रहा था।
हाँ। हम्म। हम्म।
दो चार आदमी उनके साथ था तो वो लोग तो निकल गया, लेकिन तैर के जा रहा था, इतना ना बहाव है यहाँ पर है कि बह गया वो लड़का।
हम्म।
अब खोजे खोजे जब तक डूब गया दो तीन आदमी।
दो मतलब संख्या भी पता नहीं है।
दो आदमी का पता चल रहा है, लेकिन ऐसे कुछ लोग बोल रहा है तीन आदमी, लेकिन दो आदमी कंफर्म है, लोग बोल रहा है कि दो आदमी।
अच्छा, अभी तक कोई मिला नहीं है।
कुछ नहीं, आधा
आप उतरे थे पानी में, क्या स्थिति है यहाँ का?
यहाँ पानी में बहुत ज्यादा गड्ढा है और बहाव भी है। हम लोग तो आधा घंटा हम खुद खोजे हैं, लगभग यहाँ 20 फीट है, जहाँ पे हम खोजे हैं वहाँ पे 20 फीट गड्ढा है।
कितना गहराई रहा होगा? धार का क्या स्थिति है?
धार भी काफी है, यहाँ से पानी आ रहा है, इधर से धार जा रहा है उधर, कोई सूचना नहीं।
आपका नाम?
समरजीत कुमार जी, स्थानीय।
आप यहीं के स्थानीय हैं?
इस घटना के बाद चीख पुकार मच गई। एक व्यक्ति की मौत के बाद मेहमानों और कुटुंबों से भरे परिवार पर एक और काल का प्रहार पूरे गांव में हाहाकार मचाने लगा। डूबने वालों में दूर से आए रिश्तेदार का एक लड़का भी शामिल था, जो दुख बांटने आया था, दुख देकर चला गया। डूबने वालों में अमृतपुर निवासी अनिल शाह उम्र लगभग 32 साल और भगवानपुर निवासी राजेश कुमार उम्र 22 साल शामिल हैं। सघन तलाशी के बाद दोनों डूबे हुए युवकों को अचेत अवस्था में पानी से बाहर निकाला गया और प्रशासन के सहयोग से अस्पताल भेजा गया। उम्मीदें ना के बराबर बताई जा रही थी। इस मामले ने गंडक की भयावहता को हल्के में लेने वालों के लिए एक बार फिर चुनौती दे दी है और उन्हें चेतावनी दी है। आग, हवा, बिजली, पानी प्रलय के पोषक माने जाते हैं। लालगंज का जाफराबाद हर साल बाढ़ का दंश झेलता है और हर बार ऐसी घटनाएं सामने आती हैं। स्थानीय मुखिया लखेंद्र प्रसाद यादव भी मौके पर मौजूद थे और तत्काल व्यवस्था का मुहैया करवा रहे थे। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल था, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। सुनिए मुखिया लखेंद्र प्रसाद यादव ने इस दुखद घटना पर क्या कहा है।
हमारे पंचायत में जाफराबाद गांव है। जाफराबाद के रंजीत शाह है, जो कि टाटा में ट्रक एक्सीडेंट से मारा गया।
हम्म।
उसका लाश रात 1-1:30 बजे आई है। उसी परवाह करने के लिए उनका संबंधी कुटुम्ब जो है, एक वो है अनिल शाह, पिता हरनंदन शाह, ग्राम अमृतपुर, थाना वैशाली, जिला वैशाली का है। एक वो है राजेश शाह, भगवानपुर थाना अंतर्गत उनका घर पड़ता है।
स्टेशन
तो
भगवान पे।
उसके बाद उसको परवाह करने के लिए नाव द्वारा दो नाव पर चढ़ करके वहाँ उस पार ले जा करके और घाट पर परवाह करना था। उसी क्रम में दोनों नाव डूब गई। यहाँ के लोग था तैर के निकल गया, लेकिन वहाँ कुटुम्ब का जो लड़का था वह तैरने नहीं आया। इसका नतीजा है कि दोनों पानी में नाव सहित डूब गए।
दोनों नाव डूबे तो उसमें और भी लोग सवार रहे होंगे, वो लोग बच गए का?
और लोग बच गया, बाद बाकी बच गया, दो आदमी हुए डूब गया। उसको खोजबीन किया गया तो लाश निकला। एक को डेड बॉडी है और एक के नरी चल रहा है, जिसको हॉस्पिटल में प्रशासन के गाड़ी द्वारा भेजा गया।
हाजीपुर हाजीपुर हॉस्पिटल
आज पहले तो लालगंज आएगी और लालगंज के बाद हाजीपुर जाएगी।
लालगंज जाएगा, वहां से। ठीक है। अभी जो बांध की स्थिति है, पानी का बहाव है, उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
पानी तो घटी है, पानी तो घटी है 2 दिन में। हाँ, तो पानी तो यहाँ बांध के आड़ी तक सटा हुआ।
आपकी तरफ से और क्या प्रयास किया जाएगा यहाँ जा सका?
प्रयास किया जाएगा, सरकारी मुआवजा है वो दोनों परिवार को दिया जाएगा। इस दोनों का पोस्टमार्टम के लिए हाजीपुर सदर हॉस्पिटल भेज दिया जाएगा। वहाँ से कराने के बाद में सरकारी जो प्रक्रिया है वो प्रक्रिया करा करके और सरकारी मुआवजा दिलाया जाएगा। दोसर हम लोग क्या कर सकते।
अपना नाम और परिचय पद बता दीजिए।
मेरा नाम लखिंदर प्रसाद यादव, ग्राम पंचायत राजसररिया मुखिया।